हेलो एवरीवन, जय श्री राधे। कैसी है मेरी पूरी फैमिली, यूट्यूब फैमिली? बहुत ही बहुत अच्छे होंगे आप सभी लोग। karva chauth की तैयारी कर रहे होंगे। तो आज है दिन करवा karva chauth का दिन। आप सभी को karva chauth की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। सभी को, बहुत सारे लोगों का पहली बार होगा तो आप लोग खूब सोलह श्रृंगार करिएगा। सोलह क्या और जितने सारे होते हैं ना, सारे श्रृंगार कर लीजिएगा, बहुत खूबसूरत लगेगा। तो बस यहाँ पर भी देखिए मैं श्रृंगार ही कर रही हूँ और थोड़ा सा मैं अभी नहा करके आई हूँ, थोड़ा सा क्या पूरा नहा के <laughs> मैं क्या बोल रही हूँ आप लोगों से। तो कई बार ना जवान लड़खड़ा जाती है मेरी, और कुछ नहीं है। तो बस मैं नहा धो करके आई हूँ। सुबह के जितने भी साफ़ सफाई के काम होते हैं वो सब कुछ कर डाले हैं। और आज सुबह मैं जल्दी तो रोज़ ही उठती हूँ क्योंकि बच्चों का स्कूल होता है, बच्चों को भेज दिया, घर के सारे काम फटाफट से निपटाए, एकदम भी डिले नहीं किया है क्योंकि आज है हमारा स्पेशल डे और सभी के घर में आज स्पेशल डे हुआ, किसी की मम्मी का तो किसी की बहन का तो किसी की पत्नी का तो किसी की बेटी का। तो आज सारी हमारी बहनें बहुत ही खूबसूरत लगने वाली हैं, तो मैं भी खूबसूरत लग रही हूँ। देख सकते हैं आप, मैंने ये दिन में साड़ी पहनी है जो कि मेरी न्यू है, कोरी साड़ी मैंने पहली पहनी है सुबह में। तो मैंने इसको सोच के रखा था, पहले से ही रेडी किया था कि इसको मैं सुबह में पहन लूँगी और बाकी जो रेडी किया है उसको शाम में पहन लूँगी। तो कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरी ये एकदम हल्की फुल्की लाइट वेट और बहुत ही आ, मतलब रेंज में जाएंगे ना तो बहुत ही कम कीमत की साड़ी आपको बताऊं, लेकिन मुझे सुंदर लग रही थी। मतलब इसका कलर बहुत अच्छा लग रहा था और ये कलर ना मेरे पास था नहीं, इसलिए मैं लाई। और इसका ना मैंने ब्लाउज़ नहीं सिलवाया है क्योंकि ये ब्लाउज़ इस पर ना इतना सूट कर रहा था, तो मैंने कहा जाने दो, अभी तो इस तरह की सब चीज़ें चल रही हैं, कंट्रास्ट में ब्लाउज कोई और साड़ी कोई बहुत ही सुंदर लगता है। तो बस भगवान के सारे बर्तन धुल लिए क्योंकि स्पेशल डे है तो भगवान के लिए भी है। और तैयार होके घर की पूजा निपटा के आ गई हूँ मैं मंदिर में। तो बस मेरा सुबह से ही मन कर रहा था कि मैं मंदिर जाके पूजा कर करके आऊँ। तो ऐसा नहीं है कि हर बार ही karva chauth में सुबह सुबह मैं मंदिर पहुँच जाती हूँ, लेकिन हाँ कभी चली जाती हूँ और कभी नहीं। तो ये घर गृहस्थी में जितने काम हुए उनको निपटाने के बाद फिर मैं चली जाती हूँ। तो अभी वही बज रहे हैं लगभग साढ़े नौ। तो मंदिर से हो कर के आ गई थी, दर्शन करके पूजा पाठ करके जल चढ़ा के पूरा, और फिर घर आ कर के लग गई हूँ किचन के काम में। तो यहाँ पर ना मैं बेसन की फटाई कर रही हूँ। बेसन को जितना ज़्यादा फेंटाना जाए ना तो जितना उसमें वो उठ जाता है ना थोड़ा सा आ, मतलब एकदम लाइट वेट बेसन हो जाए तो उसके पकौड़े बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं। कढ़ी के मैं यहाँ पर पकौड़े बना रही हूँ, सॉफ्ट बनते हैं कहने का मतलब। और यहाँ पर मैं बन गई हूँ बहू रानी। तो देख सकते हैं आप बहू रानी क्यों बनी हूँ, इसका कारण है मेरी मम्मी और दादी नानी सभी कहा करती थी कि जब सर पे पल्ला ले करके पकौड़े या पूड़ी कोई भी चीज़ तलनी है ना तो वो ऐसे आ, मतलब करना चाहिए, सर पे पल्ला लेकर के करो तो कहते हैं कम तेल लगता है। लेकिन आप खुद बताइए कम तेल क्यों लगता है, हमें समझ में ही नहीं आता। अगर आपके पास इसका जवाब है ना तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे पास तो इसका कोई जवाब नहीं है। मैंने सिर्फ सिर्फ और सिर्फ देखा है अपनी मम्मी को कि सर पर पल्ला लेकर के ही पूड़ी पकौड़ी पकवान बनाती थी, इस तरह से बोलती थी बहुत कम तेल लगेगा, तो मैं भी सोचती थी चलो फ़ायदा है अगर तो फ़ायदा ले लिया जाए। मैंने भी सर ढक लिया और बना डाले सारे पकौड़े कढ़ी के। तो बस कढ़ी के पकौड़े बनाने के बाद दाल जो है सुबह में गला दी और मेरे मेरी बुद्धि पता नहीं क्या हो गया, अचानक से सुबह नहा रही थी और मुझे याद आया कि अरे karva chauth के दिन तो दही बड़े भी बनते हैं। फिर मैंने फटाफट से दाल गलाई और दाल वो जो छोटे छोटे दाने की रहती है, बिना छिक्कल की धुली वाली दाल, तो इसलिए जल्दी गल भी गई और बारह बजे साढ़े ग्यारह बजे तक आराम से दाल मेरी गल गई थी। यहाँ पर देखिए दाल पीसने के बाद बना डाले हैं मैंने पकौड़े। हमारे यहाँ कानपुर में ना सभी के घरों में कढ़ी दही बड़े यही सब बनता है। तो मैं तो दो दो चार चार डिश बनाने वाली हूँ ढेर सारी। अभी देखते जाइए आप कि मैं कितनी सारी कितने सारे पकवान बनाऊंगी आज आपको बताऊं। तो मैंने यहाँ पर कढ़ी देखिए छौंक दी है और कढ़ी खूब पक जाए अच्छे से, बस उसमें डाल दिया है मैंने पकौड़े। और यहाँ पर दोपहर में इनके लिए कढ़ी चावल दही बड़ा यही बना दिया था मैंने, रोटियाँ नहीं बनाई क्योंकि पतिदेव का मन नहीं था, कढ़ी चावल उनको बहुत पसंद है। उसके बाद सारा बर्तन वर्तन धुलने के बाद और कढ़ी एक कटोरी में ना निकाल के मैंने अलग रख ली थी क्योंकि पूजा का अलग थोड़ा सा कर लेते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर मैं कर रही हूँ और शाम की तैयारी खाने की, क्योंकि मुहूर्त जल्दी का ही था तो इस वजह से तो अभी बना रही हूँ मैं बर्तन धुलने के बाद। फिर मैं पनीर बना रही हूँ। तो अभी वही एक बज रहे हैं और पूरा दिन घर में काम रहा, त्यौहार के दिन ढेरों पकवान बने तो सभी चीज़ें पूजा में चढ़ाई जाती हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं बिना प्याज लहसुन का खाना बनेगा, कोई भी प्याज लहसुन नहीं बनाएंगे क्योंकि पूरी थाली चढ़ेगी भगवान जी को karva chauth की। तो यहाँ पर देखिए इसमें डाल दिया है टमाटर, हरी मिर्च और खड़े मसाले में थोड़ा सा तेज़ पत्ता, काली मिर्च, लौंग और देख सकते हैं यहाँ पर काजू डाल दिए हैं खूब सारे। तो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ये सब्जी बनने वाली है। इलायची को थोड़ा सा तोड़ के डालेंगे ताकि वो अच्छे से भुन जाए, थोड़ा सा रोस्ट हो जाए। और यहाँ पर मसाले में नमक डाल दिया है क्योंकि नमक से क्या है ये सब्जियाँ टमाटर जो है अच्छे से पक जाएगा। और अगर आप पूजा के लिए नहीं बना रहे हैं तो इसी टाइम पे आप प्याज भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही टेस्टी मैं अचारी पनीर बनाने जा रही हूँ, बहुत ही अचारी फ्लेवर में होगा वो। कहने का मतलब है ये थोड़ा सा चटपटा बनता है, इसके मसाले थोड़े से अलग होते हैं। तो आज मैंने सोचा यही बना लेती हूँ, कभी तो मटर पनीर ये सब बनता ही रहता है।
तो बस यहाँ पर पनीर को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। जो साइज़ आपको पसंद हो वो कर लीजिए अपनी मर्ज़ी अनुसार, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पर घर की खेती है, खूब खाओ खूब चरो, है ना। <laughs> थोड़ा सा देसी भाषा में मैंने बात की आप सबसे। आपको कैसा लगता है, मेरी लैंग्वेज कैसी लगती है, अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोग karva chauth में क्या क्या बना रहे हैं, कितने पकवान बना रहे हैं, क्या क्या खा रहे हैं। खाएंगे तो कुछ नहीं क्योंकि निराजल व्रत है, जल भी नहीं लेना है। लेकिन पता है बर्तन धुल रही थी ना, तो जो पानी की धार चल रही थी ना उसको देख करके मेरा जी ललचा रहा था कि मैं पानी पी लूँ, लेकिन नहीं, व्रत है तो व्रत है। तो बस थोड़ा सा तेल लो जीरा डाल के यहाँ पर देखिए ग्रेवी को पीस लिया है। जो टमाटर आपने देखा था बहुत ही चिकनी एकदम ग्रेवी बनी है, क्रीमी टेक्सचर आया है इसका क्योंकि इसमें काजू पड़े हुए हैं। और यहाँ पर हमने डाल दिया है, देख सकते हैं, धनिया पाउडर और साथ में डाल दिया है गरम मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ताकि इसका कलर भी बहुत अच्छा आना चाहिए। मसाला खूब अच्छे से भून गया है। उसके बाद इसमें डाल देंगे पनीर। तो एकदम ये अचारी पनीर जो है बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है, आपको बताऊं। और इसमें हल्की सी हम आप के पास अगर मिश्री हो तो मिश्री डाल दें और नहीं तो हल्की सी चीनी डाल दें। बिल्कुल हल्का मिठास जो दूध और पनीर में होता है वो मिठास लाने के लिए, ज़्यादा मीठा नहीं करना है, बिल्कुल थोड़े से दाने चीनी के डालने हैं। फिर थोड़ा सा पानी डाल दिया और पनीर जो है खूब अच्छा पक रहा है पक रहा है। अब इसको गैस को मैं ऑफ़ कर दूँगी अभी एक दो मिनट के अंदर, क्योंकि हमारा जो पनीर है लगभग बनकर रेडी है। तो अब हम जब रात की पूजा करने के बाद जब खाना खाएंगे ना तो एक बार इसको मैं खूब अच्छे से और पका लूँगी, क्योंकि हमारे यहाँ ना खाना गर्म ही खाया जाता है, ठंडा नहीं। तो फिर इस वजह से मैं इसको फाइनल अभी नहीं करूँगी, इस वजह से इसको मैं गैस ऑफ करके और बंद करके रख दूँगी। लगभग फाइनल है, लेकिन थोड़ा सा बस गर्म कर लेंगे। और धनिया पत्ती आप डालना चाहे डाल दे, वरना ना डालें। बस शाम के पाँच बज गए थे सब कुछ करते करते, क्योंकि बीच बीच में ढेरों बर्तन भी हो रहे थे तो मैं बर्तन भी धुल कर निकालती जा रही थी, ताकि व्रत तोड़ने के बाद मुझे काम ज़्यादा ना हो, मेरे ऊपर लोड ना हो, इसलिए। फिर यहाँ पर पतिदेव की बना दे रही हूँ एक कप चाय, क्योंकि उनको ये ना लगे कि ये खुद चाय नहीं पी रही तो मुझे भी नहीं पिला रही है। और साथ ही साथ याद आया कि अरे मीठे में तो कुछ बनाया ही नहीं थाली में। वैसे तो मैंने एक दिन पहले पेड़े बनाए थे और पतिदेव भी पेड़े लेकर के घर पर आ गए थे मार्केट से, लेकिन फिर भी मैं बना ले रही हूँ सेवई, क्योंकि खीर अभी जल्दी में ही बना चुकी थी तो बच्चों का मन नहीं था, तो सेवई मेरे पास रखी हुई थी तो मैंने बना ली सेवई। उसके बाद अभी बज रहे हैं शाम के साढ़े पाँच और मतलब पौने छः के लगभग टाइम हो रहा है। नहा धो करके एक बार फिर मैं नहा ली हूँ क्योंकि पूजा पाठ करना है। और बस यहाँ पर देखिए तैयार हो गई हूँ और आगे आने वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये तो है हमारा दिन का ब्लॉग और इसके आगे मैंने karva chauth की पूजा कैसे की, ये मेरा स्पेशल मोमेंट कैसा रहा, ये आ, ये देखने के लिए आपको अगला वीडियो देखना होगा। तो ये फर्स्ट पार्ट कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपना प्यार, अपना आशीर्वाद, अपना सपोर्ट ज़रूर बनाए रखिएगा। तो देख सकते हैं कि मैं सोलह श्रृंगार करने में मग्न हो चुकी हूँ। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय श्री राधे, बाय बाय।